नागराज विषैली से बच्चों को बचाकर ले आता है। सब बच्चे अपने मम्मी पापा के पास आकर बहुत खुश होते हैं। कैसा है मेरे बच्चे, तू कहाँ चला गया था?
मम्मी, किसी औरत ने हमको अपने यहाँ कैद कर लिया था, वो तो नागराज ने हमें आकर बचाया। मम्मी, वो हमें शैतान बनाना चाहती थी।
पास में खड़ी हुई सिमरन ये सब कुछ सुन रही थी। देखा बॉस, एक बार फिर से नागराज ने हम लोगों की मदद की है और हमारे शहर के सभी बच्चों को सही सलामत हमारे पास लेकर आया है। सिमरन नागराज के पास जाकर बोली, नागराज, जिसने बच्चों को चुराया वो कौन था और वो बच्चों को लेकर कहाँ जाना चाहता था?
बच्चों को चुराने वाली एक जादूगरनी विषकन्या थी, जिसका नाम विशैली था। वो बच्चों को गोंडा के कहने पर ही किडनैप करके शैतान बनाना चाहती थी। उसने तो बच्चों को शैतान बनाने की सारी शक्ति दे दी थी, लेकिन मैंने वहां पर पहुंचकर बच्चों को शैतान बनाने से बचा लिया और उसको इस दुनिया से अलविदा कर दिया।
नागराज, तुम ना होते तो न जाने इन बच्चों का क्या होता। क्या वो अब दोबारा वापस आकर बच्चों को चुराने की कोशिश करेगी?
नहीं, वो अब नहीं आ सकती, क्योंकि वो अब इस दुनिया में ही नहीं रही, तो यहाँ पर भी नहीं आ पाएगी। अब मैं चलता हूँ।
नागराज वहां से ये बोलकर चला जाता है। उसके जाते ही विराज वहां पर आता है।
सिमरन, यहाँ पर इतनी भीड़ क्यों इकट्ठा हुई है?
आज के टाइम में भीड़ को इकट्ठा करने का कोई दूसरा रीजन थोड़ी ही ना है। बस एक मुसीबत थी जो लोगों पर आई थी, लेकिन नागराज ने उस मुसीबत को टाल दिया। वैसे नागराज की बात छोड़ो, तुम बताओ इतना लेट क्यों आए हो?
आ, मुझे कुछ काम था, इसलिए मैं आज लेट हो गया, वरना मैं भी देख पाता कि नागराज कैसे बच्चों को यहाँ पर लेकर आया था।
तुम तो बस बातें बनाना जानते हो और तुमसे कुछ होता है नहीं।
नहीं सिमरन, ऐसा नहीं है।
हाँ हाँ विराज, मुझे भी पता है कि कैसा है।
विराज, मैं नोटिस कर रहा हूँ कि सिमरन तुमसे ज्यादा बेटर काम कर रही है। ऐसे ही चलता रहा तो सिर्फ मैं सिमरन का ही प्रमोशन करूंगा, तुमको प्रमोशन बिल्कुल भी नहीं दूंगा। नहीं नहीं बॉस, ऐसा नहीं है, मैं भी पूरी मेहनत से काम करता हूँ। चाहे तो आप सिमरन से पूछ लो। क्यों सिमरन?
हाँ, वो तो बॉस को खुद ही दिख रहा है कि कौन कितने अच्छे से काम कर रहा है। अब चलो ऑफिस, वो न्यूज़ तैयार करनी है कि नागराज ने बच्चों को विषैली के चंगुल से आजाद करा लिया।
विशैली, ये कौन थी?
सब यहीं जान लोगी क्या? अब स्टूडियो चलो, हमें वहां पर न्यूज़ तैयार करनी है। विराज, बॉस और सिमरन तीनों स्टूडियो चले जाते हैं। वहां पर सिमरन न्यूज़ तैयार करती है। आज शहर में सुबह ही सब बच्चे अचानक से गायब हो गए। कोई नहीं जानता था कि सब बच्चे कहाँ पर हैं। नागराज ने आकर बच्चों की जान बचाई और नागराज ने बताया कि किसी विषैली नाम की जादूगरनी विषकन्या ने बच्चों को कैद किया था, जो सब बच्चों को शैतान बनाना चाहती थी। लेकिन हमारे सुपर हीरो नागराज ने ऐसा नहीं होने दिया। वो उससे लड़कर उसको खत्म करके ही नहीं, बल्कि सब बच्चों को उसके चंगुल से आजाद कराकर भी लाया।
सिमरन, हमें नागराज की तह तक जाना है और हम अभी तक कुछ भी नहीं कर पाए।
ऐसा ना हो कि हमसे पहले कोई दूसरा न्यूज़ चैनल इस बात का पता लगा ले।
ये नहीं हो सकता बॉस, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि नागराज किसी और से बात करता है। वो जब भी मुझसे मिलता है मुझसे ही बात करता है। हो ना हो एक दिन वो मुझे सब कुछ बताएगा।
मैं चाहता हूं कि तुम सब कुछ जल्दी से पता करो, जिससे हमारा न्यूज़ और अच्छे से चल सके।
बॉस वहां से चला जाता है। सिमरन चिंता में बैठी हुई थी। विराज उसके पास आकर बोला,
क्या हुआ सिमरन, तुम इतना उदास क्यों लग रही हो? तुम उदास होती हो तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हो।
विराज, मैं मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ, बल्कि मैं इस काम को लेकर बड़ी सीरियस हूँ। बॉस ने इतने विश्वास के साथ हमें ये काम दिया और हम नागराज के बारे में जरा सा भी सुराग नहीं निकाल पाए। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मुझे खुद पर शर्म आने लगेगी। ऐसा कहकर सिमरन की आंखें आंसुओं से भरी थी, जिसे देखकर विराज भी उदास हो गया और बोला,
सिमरन तुम चिंता मत करो, तुम देखना सबसे पहले नागराज की बात तुम्हें ही पता चलेगी कि वो कहाँ से आया, कैसे आया है। चलो अब कॉफी पी लो।
विराज सिमरन को कॉफी देता है। सिमरन कॉफी पीने लगती है। विराज अपनी टेबल पर जाकर बैठ जाता है।
अब तो नागराज के बारे में सिमरन को बताना ही पड़ेगा। ऐसे उदास बैठी हुई सिमरन मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, लेकिन अगर मैंने सिमरन को सब कुछ सच सच बता दिया तो वो पूरे ऑफिस में हल्ला कर देगी। मुझे कुछ हिंट ही सिमरन को देना होगा जिससे वो थोड़ी खुश हो जाएगी और हमारा बॉस भी खुश हो जाएगा।
शाम को वो अपने अपने घर चले जाते हैं। विराज अपने कमरे में बैठा हुआ था।
आ, मैं ऐसा क्या करूं कि सिमरन को थोड़ा बहुत पता भी चल जाए और मेरा काम भी बन जाए। सिमरन को वैसे मुझ पर शक तो है कि मैं ही नागराज हूँ। वैसे सिमरन ने जो सोचा है सही सोचा है, वो नागराज तो मैं ही हूँ। सुबह होने पर मैं सिमरन को सब बता दूंगा। अभी सो जाता हूँ।
नागराज सोने के लिए लेट जाता है। नागराज को लगता है कि उसके कमरे में कोई खड़ा है। नागराज की आंखें खुलती हैं। नागराज के सामने एक अजीब सा शख्स खड़ा था, जो आधा नाग और आधा इंसान था। नाग मानव नागराज से बोला,
मेरा नाम नागदंत है, मैं एक नाग गुरु हूँ। नागराज, हमें तुम्हारी जरूरत है। तुम्हारी सल्तनत पर गिद्धराज ने हमला कर दिया है, जो बहुत से नागों को उठाकर ले जा चुका है। कौन सी सल्तनत? मैं तो एक साधारण सा इंसान हूँ जिसे नागराज ने अपनी शक्ति दी है। ये मैं भी जानता हूँ कि तुम साधारण से इंसान हो, लेकिन तुम ये भी जानते हो कि जो शक्ति तुम्हें मिली है वो तुम्हारी नहीं बल्कि नागराज की है। नागराज की सारी शक्तियां तुम्हारे अंदर है, जिससे तुम हमारी मदद करो। गिद्धराज नागलोक के बहुत से सांपों को मार चुका है। उसका सामना करना हम नाग मानव के बस की बात नहीं है। उसका सामना हमारे सम्राट नागराज ही कर सकते थे, जो कि अब तुम हो। तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। मुझे जिस नाग से शक्ति मिली है मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। वैसे भी मेरी शक्ति धर्म कर्म के लिए है, जिसको भी मेरी जरूरत होगी मैं चलूंगा। चलिए गुरुदेव, मुझे कहाँ चलना है बताइए।
नागदंत नागराज को लेकर एक द्वीप पर पहुंचता है। नागराज के वहां पहुंचते ही सारे नाग मानव उसके सामने झुककर बोले।
नाग सम्राट नागराज की जय हो। नागराज वापस लौट आए हैं। अब हमें गिद्धराज से कोई खतरा नहीं है। हमें पूरी उम्मीद है कि नागराज हमें बचा लेंगे।
एक नाग सैनिक आकर नागदंत गुरु से कहते हैं।
गुरुदेव, फिर से संकट मंडरा रहा है गिद्धराज का। गिद्धराज के आने की खबर हमें मिल चुकी है। वो हम पर हमला करने के लिए आ रहा है।
गिद्धराज आसमान में मंडराने लगता है। ये देखकर नागराज बोले।
तो ये है जिससे तुम लोगों की रक्षा करनी है। लेकिन ये तो एक विशाल गिद्ध है। क्या मैं इससे युद्ध कर पाऊंगा? आपने इसे पहले भी कई बार युद्ध में हराया है। हमें पूरा विश्वास है कि आप इससे हमारी रक्षा कर पाएंगे।
नागराज नागों की रस्सी से हवा में ऊपर की तरफ चल गिद्ध के सामने जा खड़ा हुआ। नागराज को खड़ा देख गिद्धराज हंसते हुए बोला।
तो तू फिर एक बार मुझसे मरने के लिए आ गया है। इस बार तो मैं तुझे जीवित बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। इस नाग मानव ने तेरा क्या बिगाड़ा है? तो क्यों इन पर हमला कर रहा है? मैं तुझे चेतावनी देता हूं कि इनको इनके हाल पर छोड़कर चला जा। मैं इन पर हमला नहीं कर रहा हूं, मैं तो अपनी भूख मिटा रहा हूं। नाग मेरा भोजन है और ये हट्टे कट्टे नाग मानव मुझे बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, जिन्हें मैं चाव से खाकर बड़ा शक्तिशाली हो जाऊंगा। तू इन्हें तभी खाएगा ना जब मैं तुझे खाने दूंगा।
नागराज गिद्धराज की गर्दन को नाग की रस्सी से बांध लेता है। गिद्धराज पंख फड़फड़ाने लगता है।
अब तेरा अंत समय आ गया है, तू कुछ और समय तक जिंदा रह ले।
नागराज नाग रस्सी को खींचकर गिद्धराज को जमीन पर पटक देता है। गिद्धराज लड़खड़ाता हुआ उठता है।
नागराज, तुझमें तो इंसानों की तरह सोचने का दिमाग आ गया है। तू इतना शक्तिशाली नहीं हो सकता जो मुझे जमीन पर गिरा दिया। जरूर कोई दूसरी शक्ति तेरे अंदर समाहित हुई है जिसे मैं समझ नहीं पा रहा हूं। मैं इंसानों की तरह समझदार ही नहीं, मैं इंसान भी हूं, लेकिन मैं ये तुझे बताऊंगा नहीं। खैर कोई बात नहीं, तू तो एक नाग ही है और नाग कभी गिद्ध से नहीं जीत पाता। ये तेरा भ्रम है गिद्धराज कि गिद्ध से नाग कभी नहीं जीत पाता।
गिद्ध हवा में उड़ता हुआ नागराज को पंजे में दबाकर आसमान में ले जाता है। बहुत ऊंचाई पर ले जाने के बाद गिद्धराज नागराज से बोला।
इतनी ऊंचाई पर आकर अगर मैं तुझे यहां से छोड़ दूं तो तेरी हड्डियों का चूरा हो जाएगा। तू तो उठ भी नहीं पाएगा और फिर मैं तुझे आराम से खा सकूंगा।
नागराज को ऐसा बोलकर गिद्ध नागराज को हवा में छोड़ देता है। नागराज बहुत वेग से जमीन की तरफ गिरता है।
अगर मैं इस वेग से जमीन पर गिरा तो सच में मेरी हड्डियां टूट जाएंगी और फिर मैं नाग मानव की रक्षा कभी नहीं कर पाऊंगा। मुझे कुछ करना होगा ताकि मैं नाग मानव की सहायता कर सकूं।
नागराज अपने दोनों हाथ से नाग रस्सी निकालता है जो दोनों तरफ के ऊंचे पहाड़ों पर जाकर उलझ जाती है। नागराज एक बार फिर से हवा में लटक जाता है। नागराज को हवा में लटकता देख गिद्ध बोला।
तो नागराज ने फिर से अपना दिमाग लगाकर अपने आप को बचाने की कोशिश की है।
लेकिन गिद्धराज के होते हुए नाग कभी नहीं बच पाएगा। मैं इस नाग रस्सी का विनाश ही कर दूंगा। अभी इसके नागों को अपनी नुकीली चोंच से काट देता हूँ, जिससे इसकी नाग रस्सी टूट जाएगी और ये जमीन पर जा गिरेगा।
गिद्धराज उड़कर नाग रस्सी के पास आया और चोंच से नागों को काटने लगा। उसकी चोंच खून से लथपथ थी और नागों की मोटी रस्सी कटती ही जा रही थी।
ये तो नाग रस्सी को काट देगा, ऐसे तो मैं फिर से जमीन पर गिर जाऊंगा। मुझे कुछ और करना होगा।
नागराज ऐसा सोच ही पाया था कि नाग रस्सी कट गई और नागराज फिर से जमीन पे गिरने लगा।
नागराज की नाग रस्सी को काटते काटते तो मैं परेशान हो जाऊंगा। नाग रस्सी तो नागराज का एक ऐसा अस्त्र है जो कभी खत्म ही नहीं होता है। मुझे नागराज को ही खत्म करना होगा।
गिद्धराज पूरे वेग से नागराज की तरफ नुकीली चोंच से वार करने के लिए बढ़ता है। गिरते हुए नागराज उसे देख लेता है।
ये तो मेरे ऊपर ही वार करने आ रहा है। अगर इसने मुझ पर वार किया तो ये मेरे शरीर को बहुत क्षति पहुंचा सकता है। अब तेरी जिंदगी कुछ ही समय की बची है। मेरी इस चोंच के वार से तू ऐसे छिन्न भिन्न हो जाएगा जैसे कांच की गोली से पत्थर टकरा गया हो। मेरी नुकीली चोंच तुझे जीवित नहीं छोड़ेगी।
जैसे ही गिद्धराज नागराज के समीप पहुंचता है, नागराज नागरस्सी से एक जाल बनाता है जिसमें गिद्ध फंस जाता है। नागराज इस जाल के ऊपर जा बैठा।
तूने मुझे मारने का षड्यंत्र रचा था, लेकिन तू उसमें खुद ही फंस गया है। नाग रस्सी से बने जाल को काट पाना इतना आसान नहीं है। जब तक तू इसे काटेगा तब तक जमीन पर जाकर गिरेगा, जिससे तेरे पंख टूट जाएंगे। तू कभी उड़ भी नहीं पाएगा। तेरा विचार तो अच्छा था नागराज, लेकिन अफसोस कि ये पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि मेरी चोंच तेरी नाग रस्सी को अभी छिन्न भिन्न कर देगी।
गिद्धराज फुर्ती से उस जाल को काटने लगता है। गिद्धराज की चोट से समस्त नाग जल्दी जल्दी टूटने लगते हैं। ऊपर बैठा नागराज बोला,
मुझे अपने भार को बढ़ाना होगा, जिससे कि सारी रस्सी काटने से पहले गिद्धराज जमीन पर जा गिरे और इसके पंख टूट जाएं।
नागराज अपने वजन को और बढ़ाता है, लेकिन तब तक गिद्धराज सारी रस्सी काट चुका था और आजाद होकर नागराज को बहुत तेज पंजा मारता है, जिससे नागराज दुगने वेग से नीचे बनी नदी की गहराई में चला जाता है और बहुत देर तक ऊपर नहीं आता।
नागराज बाहर नहीं आया, लगता है वो मर गया है। नागराज के नागलोक में ना रहने से मैं समस्त नागों को खा जाऊंगा।
क्या नागराज आएगा नागमानव की रक्षा करने, या नागराज सच में मर चुका है? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारी कहानी नागराज से। Thanks for watching.